हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बच्चे बड़े सबका फेवरेट ब्रेड पिज्जा, जिसको आज हम बिना ओवन के तवे पे बनाएंगे और कुछ ही मिनटों में बन के रेडी हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ब्रेड पिज्जा बनाने से पहले पिज़्ज़ा की टॉपिंग की प्रिपरेशन कर लेते हैं। इधर एक बाउल में मैंने एक चम्मच बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, एक चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज और एक चम्मच बारीक कटा हुआ टमाटर और एक चम्मच स्वीट कॉर्न लिया हूँ, जिसको मैंने पहले से ही बॉईल कर लिया था। अब हम कुछ पनीर के पीसेस डाल देंगे। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक छोटा चम्मच chilli flakes डाल देंगे और एक चम्मच हम उसमें कोई भी पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल देंगे या oregano डाल देंगे। अब हम इसमें दो चम्मच mayonnaise डाल देंगे और दो चम्मच pizza sauce डाल देंगे और चुटकी भर नमक डाल के सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं इधर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इधर हमारा ब्रेड पिज्जा का टॉपिंग जो है वो बन के रेडी हो गया है। अब हम ब्रेड के ऊपर इसको असेंबल कर लेते हैं। इधर मैंने दो ब्रेड के स्लाइस लिए हैं। दोनों ब्रेड स्लाइस में दो चीज़ के स्लाइस रख देंगे और cheese slice के ऊपर हमने जो टॉपिंग बनाया था वो टॉपिंग को अच्छे से हम स्प्रेड कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने दोनों ब्रेड के ऊपर सारे टॉपिंग को स्प्रेड कर लिया है। अब हम टॉपिंग के ऊपर कुछ mozzarella cheese डाल देंगे। इससे पिज़्ज़ा में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और बच्चों को चीज़ बहुत पसंद आता है। अब हम उसके ऊपर कुछ chilli flakes और कुछ oregano स्प्रिंकल कर लेंगे। इससे पिज़्ज़ा जो है बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप देख सकते हैं इधर हमारा ब्रेड जो है वो बन के रेडी हो गया है। अब हम ब्रेड को सेक लेते हैं। इधर एक पैन में मैं थोड़ा सा बटर डाल के उसको स्प्रेड कर लिया है। अब हम पैन में ब्रेड को रख लेंगे और इसको कवर करके लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए सेक लेंगे। जब तक चीज़ जो है वो मेल्ट नहीं हो जाता तब तक हमें उसको सेकना है। ध्यान रहे ब्रेड पिज़्ज़ा बनाने के लिए आप जो भी तवा या पैन ले रहे हैं वो थोड़ा सा मोटे तले का हो ताकि ब्रेड नीचे से जले ना। आप देख सकते हैं तीन चार मिनट हो चुका है, चीज़ जो है बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। सेम प्रोसेस से दूसरा ब्रेड पिज़्ज़ा को भी हम सेक लेंगे। आप देख सकते हैं इधर हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा जो है वो बन के रेडी हो गया है। ये पिज़्ज़ा जो है देखने में बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। आप देख सकते हैं चीज़ बहुत ही अच्छे से मेल्ट हुआ है। आपको मैं एक ब्रेड काट के दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं ब्रेड जो है बहुत ही क्रिस्पी बना है और बहुत ही चीज़ी बना है। ये तो बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। आपने देखा आज हमने बिना ओवन के तवे पे ब्रेड पिज़्ज़ा बनाया। आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आज की रेसिपी अच्छा लगे तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए।